प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक या चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है koshika bhitti. koshika bhitti जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं cell wall. जिन विद्यार्थियों ने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके घंटे के चिन्ह को दबा दें, ताकि आपको जैसे मैं वीडियो पोस्ट करता हूँ आपको उसका मैसेज प्राप्त हो जाएगा। पढ़ते हैं koshika bhitti या cell wall. हमने पादप कोशिका पढ़ी थी कि पादप कोशिका के अंदर ये कोशिका झिल्ली है, इसके अंदर कोश-, कोशिका द्रव्य भरा हुआ है, कोशिका द्रव्य में विभिन्न प्रकार के कोशिकांग है। इस कोशिका के बाहर एक निर्जीव आवरण और पाया जाता है जो कि केवल और केवल पादपों में पाया जाता है। इस आवरण को हम कहते हैं koshika bhitti और, और ये केवल पादपों में ही पाया जाता है, किसी भी जंतु में उपस्थित नहीं होता है। तो हमने ये कहा था कि पादप और जंतुओं का सबसे बड़ा अंतर koshika bhitti होता है, इसका कोई अपवाद नहीं है, सबसे बड़ा अंतर ये है। तो पढ़ते हैं koshika bhitti. तो सबसे पहले इसकी लेते हैं हम परिभाषा कि कहते किसे हैं। तो जीवाणु हम जानते हैं कि जीवाणु के अंदर भी koshika bhitti पाई जाती है। कवक हैं, ये भी एक प्लांट होते हैं लेकिन इनमें, इनमें पर्णहरित नहीं होता है। एवं अन्य जो पादप कोशिका है, अन्य जो पादप कोशिकाएं हैं उनकी कोशिका झिल्ली के बाहर, कोशिका झिल्ली के बाहर की ओर एक दृढ़ या जिसको मजबूत कहें अपन, दृढ़ या मजबूत रक्षात्मक निर्जीव आवरण को क्या कहते हैं, cell wall कहते हैं। जन जीवाणु हो चाहे कवक हो चाहे जितने भी पादप कोशिकाएं हैं उनकी, इसमें भी कुछ अपवाद है जिसको अपन चर्चा करेंगे आगे कि कोश-, पादप कोशिका जीवाणु या कवक कोशिका के बाहर है एक मजबूत सुरक्षा प्रदान करने वाला और निर्जीव आवरण पाया जाता है, सजीव नहीं होता है, निर्जीव आवरण पाया जाता है जिसको हम koshika bhitti कहते हैं। आखिर इसका निर्माण कैसे होता है? तो इसका निर्माण है वो जीव द्रव्य के द्वारा ही होता है। जो जीवित द्रव्य होता है कोशिका में, उस जीव द्रव्य द्वारा ये एक स्रावित उत्पाद है, जीव द्रव्य द्वारा स्रावित बनता है, यानी स्रावित होता है। अब ये किस तरह से बनता है ये अपन नेक्स्ट इसकी जब संरचना पढ़ेंगे इस, तब इसका आपको समझ आएगी ये जीव द्रव्य द्वारा एक स्रावित उत्पाद कैसे है। तो अब इतना ध्यान रखिए कि जीव द्रव्य द्वारा स्रावित उत्पाद ही क्या है, koshika bhitti होता है। इसकी खोज किसने की? नेक्स्ट पढ़ते हैं इसकी खोज या डिस्कवरी। तो खोज हम जब रॉबर्ट हुक ने, हमने कहा था कोशिका की खोज की, तो रॉबर्ट हुक ने क्या देखा था? रॉबर्ट हुक ने क्यूरकस सुबर की मृत koshika bhitti के टुकड़ों को देखा था। तो रॉबर्ट हुक है वो हमारे cell wall के खोजकर्ता थे।
koshika bhitti को, koshika bhitti को पादप कोशिका का बाह्य कंकाल भी कहते हैं, क्योंकि हमारी कोशिका के बाहर की तरफ ये एक सुरक्षात्मक आवरण का काम करता है। जिस तरह से हमारा कंकाल हमारे शरीर का ढांचा बनाता है, तो ये भी एक कोशिका को निश्चित आकार प्रदान करती है और एक निश्चित ढांचा बनाने का काम करता है। इस कारण इसको कहते हैं पादप कोशिका का बाह्य कंकाल। देख लेते हैं विभिन्न जीवों में, विभिन्न जो जीव है, जीवों में koshika bhitti, koshika bhitti का संगठन, यानी जो विभिन्न प्रकार के जीव है उनमें koshika bhitti किस प्रकार या कौन-कौन से पदार्थों से मिलकर बनी हुई है। तो सबसे ले, पहले लेते हैं अपन सबसे जो पुराने जीवाणु है, जिनको अपन आर की जीवाणु भी कहते हैं। जीवाणु भी दो तरह के होते हैं, जो पुराने ज़माने के जीवाणु है सबसे पुराने उनको आर के जीवाणु, और जो नए जीवाणु होते हैं इनको you bacteria या यू जीवाणु उसको बोलता जाता है। तो जो आर के जीवाणु है सबसे पुराने हैं, उनकी koshika bhitti प्रोटीन की बनी हुई थी या ग्लाइकोप्रोटीन की बनी हुई थी, यानी उसमें सेलुलोज नहीं था, या हम कह देंगे नॉन सेल्यूलोजिक पॉलीसेकेराइड की बनी हुई थी। नॉन सेल्यूलोजिक या प्रोटीन या ग्लाइकोप्रोटीन की बनी हुई थी, इनमें आर के जीवाणु में। नेक्स्ट लेते अपन जो वर्तमान ज़माने के जीवाणु है या जिनको मॉडर्न बैक्टीरिया बोलते हैं, you bacteria, जिनको सत्य जीवाणु भी कहते हैं, सत्य जीवाणु। इनके अंदर जो koshika bhitti है वो हम जो हमने पढ़ा था कि मोनेरा जगत में पेप्टिडो, पेप्टिडोग्लाई ग्लाइकेन, जिसको हमने क्या कहा था, म्यूरिन भी कहा था, या इसको म्यूकोपेप्टाइड भी कहा था। तो you bacteria सत्य जीवाणु koshika bhitti पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है या म्यूरिन या म्यूकोपेप्टाइड की बनी हुई होती है, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के अमीनो अम्ल की बनी हुई होती है। नेक्स्ट पर लेते हैं नील हरित शैवाल, जो कि प्रोकैरियोट जीव होते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी हिंदी में कहते हैं इनको, नील हरित शैवाल। जैसे बरसात के दिनों में हमारे आंगन में आ जाते हैं तो वो नीले हरे से शैवाल, वो नील हरित शैवाल ही पाए जाते हैं। तो इनमें जो koshika bhitti है वो भी पेप्टिडोग्लाइकेन प्लस यानी और लिपोपॉलीसेकेराइड, एक इनमें एक रसायन या एक पदार्थ और मिलता है लिपोपॉलीसेकेराइड या पेप्टिडोग्लाइकेन की ये बनी हुई होती है। नेक्स्ट पढ़ते हैं अपने डाइटम्स। डाइटम्स, ये डाइटम्स भी एक तरह के शैवाल ही होते हैं। और कौन से शैवाल होते हैं? एक कोशिकीय यूकेरियोट होते हैं, ये एक कोशिकीय यूकेरियोट होते हैं डाइटम्स, जो कि समुद्रों में पाए जाते हैं। इनकी जो कोशिका भित्ति है वो सेलुलोज की प्लस सिलिका, यानी इनमें सिलिका का जमाव रहता है और इनमें साबुन की जो साबुनदानी होती है उसके समान ये रचना बना लेते हैं कोशिका भित्ति में सिलिका के जमा होने से। तो डाइटम्स की कोशिका भित्ति सेलुलोज और सिलिका के द्वारा बनी होती है। नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन डाइनोफ्लेजिलेट। डाइनोफ्लेजिलेट्स ये भी एक कोशिकीय यूकेरियोट्स होते हैं और ये भी एक शैवाल जैसे ही होते हैं। तो इनकी कोशिका भित्ति भी सेलुलोज तो है ही, पादपों में सेलुलोज मुख्य घटक होता है और इसके साथ एक पदार्थ और होता है जिसको कहते हैं अपन पेक्टिन। तो सेलुलोज और पेक्टिन की जो कोशिका भित्ति होती है वो डाइनोफ्लेजिलेट्स के अंदर पाई जाती है। नेक्स्ट अपन देख लेते हैं नंबर सिक्स, कवक। कवक जिनको अपन फंजाई बोलते हैं। और कवक क्या होते हैं? पर्णहरित रहित पादप होते हैं। ऐसे पादप होते हैं जिनमें पर्णहरित नहीं पाया जाता। तो पाद जो ये कवक होते हैं इनमें एक विशेष प्रकार का सेलुलोज होता है जिसको हम कहते हैं काइटिन। काइटिन के बने होते हैं। तो इनकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। इस काइटिन को कवक सेलुलोज भी कहा जाता है। और हमने एक बार पढ़ा था कि ये एक एनएजी का बहुलक है, ये एक शर्करा है जिसका ये मिलने से काइटिन बना होता है एनएजी से। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं शैवाल, जो जिनको अपन अंग्रेजी में एल्गी बोलते हैं या जिनको हम कांजी भी कहते हैं हिंदी में। तो शैवाल होते हैं उन, उनमें सेलुलोज, इसके अलावा कुछ शैवाल होते हैं इसमें ग्लेक्टेन नाम का पदार्थ, कुछ में मेनोज भी पाए जाते हैं और कुछ में जो आयन आयन होते हैं वो भी पाए जाते हैं, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट जैसे आयन। तो सेलुलोज मुख्य घटक होता है। इसके अलावा ग्लेक्टेन, मेनोज और आयन ये मिलकर शैवालों की कोशिका भित्ति का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन पादप कोशिका। जो हम भूकोश के जो पादप है उनको देखते हैं तो पादप कोशिका में जो koshika bhitti होती है वो सेल्यूलोज प्लस पेक्टिन की बनी होती है, सेलुलोज और पेक्टिन की बनी हुई होती है। नेक्स्ट पढ़ लेते हैं अपन जंतु कोशिका। जंतु कोशिका, तो जंतुओं की koshika bhitti किसी की नहीं बनी होती है क्योंकि इनमें koshika bhitti होती ही नहीं है, एब्सेंट रहती है। जंतुओं में koshika bhitti नहीं पाई जाती है। इसके अलावा माइकोप्लाज्मा पढ़ा था हमने, माइकोप्लाज्मा, तो माइकोप्लाज्मा ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिनमें koshika bhitti नहीं पाई जाती है, तो इनमें भी koshika bhitti नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट पढ़ लेते हैं अपन छः सात आठ नौ दस, युगलिना। तो युगलिना एक ऐसा जीव है जिनमें अंदर परिणत पाया जाता है, लेकिन युगलिना में भी koshika bhitti नहीं पाई जाती। परिणत है लेकिन koshika bhitti नहीं होती है, बल्कि इसके बाहर एक अन्य आवरण होता है, बाहरी आवरण होता है इसमें, जिसको कहा जाता है पेलिकल। और ये पेलिकल किसका बना होता है? प्रोटीन का बना हुआ होता है। तो इनमें koshika bhitti तो नहीं होती है, लेकिन युगलिना के बाहर की तरफ एक पेलिकल का आवरण जरूर होता है इसकी सुरक्षा के लिए, जो कि किसका बना हुआ है? प्रोटीन का बना हुआ होता है। कुछ अपन अफवाह देखते हैं कि नोट्स, कुछ ऐसी पादप रचनाएं होती है, कुछ ऐसी पादप संरचनाएं हैं जिनमें cell wall एब्सेंट रहती है। पादप की संरचनाएं तो है लेकिन cell wall एब्सेंट है। जैसे हम मानते हैं माइकोप्लाज्मा, तो माइकोप्लाज्मा ऐसे बैक्टीरिया थे जिनके अंदर koshika bhitti हट चुकी है या koshika bhitti नहीं पाई जाती। स्लाइम मोल्ड कवक, स्लाइम मोल्ड फंजाई, इसको बोलते हैं हिंदी में अवपंक कवक। ये ऐसे कवक होते हैं जिनमें koshika bhitti नहीं होती है। इसके अलावा पादप के जो चल बीजाणु है और पादप के जो गैमेट होते हैं, युग्मक होते हैं, उनमें भी किसी प्रकार की कोई koshika bhitti नहीं पाई जाती है। तो ये koshika bhitti का परिभाषा, उसकी खोज और कौन-कौन से जीवों की koshika bhitti किस किस पदार्थ की बनी होती है उसके बारे में हमने चर्चा की है। कल हम पढ़ेंगे koshika bhitti की संरचना के बारे में। तो cell wall की संरचना पढ़ेंगे। cell wall की संरचना, हम अगर cell wall को देखें ना, तो cell wall को अगर अपन देखेंगे तो उसमें मुख्यतः चार परतें होंगी, तो मतलब चार परतें पाई जाएगी, जिसको हम एक को तो कहेंगे मध्य पटलिका, मध्य पटलिका, इसको हम कहेंगे मिडिल लेमिला, मिडिल लेमिला। और इसके अंदर की तरफ रहेगी koshika bhitti, जिसको हम कहेंगे प्राइमरी, प्राइमरी वॉल, इसको हम कहेंगे प्राइमरी वाल। इसके नीचे रहेगी प्राइमरी वाल के द्वितीयक भित्ति, द्वितीयक भित्ति, इसको हम कहेंगे सेकेंडरी वॉल। और कुछ प्लांट्स में जिम्नोस्पर्म में रहती है एक तृतीय भित्ति और पाई जाती है, जिनको हम कहते हैं टर्सरी वाल। तो ये चार भित्तियाँ हम पढ़ेंगे और इन चार भित्तियों के बारे में नेक्स्ट वीडियो के अंदर चर्चा चर्चा करेंगे। सबसे इसमें अपन देखेंगे ना तो सबसे जैसे दो कोशिकाओं के बीच में मिडिल लेमेला होती है, तो मिडिल लेमेला जैसे एक कोशिका, एक कोशिका ये इधर, एक कोशिका और इधर भी कोशिका है, ये दोनों के बीच में मिडिल लेमेला है। तो मिडिल लेमे के लेमेला के दोनों तरफ प्राथमिक प्राथमिक भित्ति बनती है। ये जैसे मिडिल लेमेला है तो इसके अंदर प्राइमरी बन गई, प्राइमरी के अंदर की तरफ बनती है सेकेंडरी, दोनों तरफ ये सेकेंडरी वाल बनती है। सेकेंडरी वाल में अपन पढ़ेंगे कि सेकेंडरी वाल के तीन पार्ट होते हैं, एस वन, एस टू और एस थ्री। अपन ये इसके अंदर पार्ट पढ़ेंगे। तो इस तरह से हमारी koshika bhitti किस तरह से बनती है इसका अपन पूरा विस्तृत अध्ययन है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। जिन विद्यार्थियों ने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के चिन्ह को दबा दें ताकि उनको जैसे ही उन वीडियो पोस्ट हो आपको मैसेज मिल जाए। धन्यवाद।